स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद चैनल Rai Educational में। आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई महत्वपूर्ण अपडेट को क्लियरफाई करेंगे, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंटली शिक्षा विभाग से जुड़ी अपडेटों पर हम ज़्यादा फोकस तरीके से बातचीत करेंगे। आज के न्यूज़पेपर से सबसे महत्वपूर्ण अपडेट जो है वो ग्राम विकास अधिकारी जो परीक्षा 2018 में हुई थी, उस परीक्षा को एसटीएफ की भेंट चढ़ाते हुए रद्द कर दिया गया है। जी हाँ, बिल्कुल सही आप सुन रहे हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट की उनहत्तर हज़ार भर्ती के दिव्यांगों का धरना जो अनवरत चल रहा था वो समाप्त हो चुका है। सत्तावन सौ प्लस पदों पर काउंसलिंग की तैयारी की जा रही है। lt grade हिंदी और सामाजिक विषय की फाइल निदेशालय सॉफ्ट कॉपी जो है वो पहुंचा दी जा चुकी है और ये बहुत बड़ी जीत है अभ्यर्थियों की एकजुटता की। और सबसे ज़्यादा फोकस जिस जिस पर हमको करना है, जिस पर सबका ध्यान आकर्षित करना है, वो है शिक्षकों पर हर दिन छेड़छाड़ हो रही है, मारपीट हो रही है, तो ये आखिर कब तक सहन किया जाएगा? इस पर बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है, सजगता से सुनवाई क्यों नहीं हो रही है इन सभी चीज़ों पर, और आखिर कब तक ये कार्य चलता रहेगा इस प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से इसको समझने की आवश्यकता है। तो चलिए सारी अपडेट को क्लियरफाई कर लेते हैं। तो आज की बात यहीं से प्रारंभ करते हैं। 2018 में हुई उन्नीस सौ तिरपन पदों पर ग्राम विकास अधिकारी की जो परीक्षा है वो जांच में धांधली की पुष्टि पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने ये फैसला लिया है और इस भर्ती परीक्षा को रद्द करने की बात की है। पहले मैं आपको ये दिखा दूं, ये स्पष्ट है, 24 मार्च की अपडेट है और U P triple S C की तरफ से ये अपडेट जारी की गई है, जिसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि विज्ञापन संख्या दो परीक्षा स्लैश दो हज़ार अठारह के क्रम में दिनांक 22 व 23 दिसंबर 2018 को आयोजित सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक प्रतियोगात्मक परीक्षा जो 2018 में आयोजित की गई थी, उसको आयोग द्वारा निरस्त किए जाने का निर्णय लिया है। अब देखिए, निरस्त किया गया है क्योंकि भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा, ठीक है, लेकिन दो वर्षों के अंतराल में जो अभ्यर्थी इसमें बहुत मेहनत तरी मेहनत जिन्होंने किया था और वो चयन की अपनी राह देख रहे थे, उनका क्या, उनके ऊपर एक बहुत बड़ा आ, उनकी मेहनत के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी U P triple S C ने उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए जो ये एस I T जांच कराने का आदेश दिया था, जिसमें गड़बड़ी की पुष्टि पर ये बात सामने आई है। अब दिसंबर 2018 में ये परीक्षा हुई थी, 22 व 23 दिसंबर 2018 को, और इसका परीक्षा परिणाम 28 अगस्त 2019 को जारी किया गया था। परीक्षा परिणाम आने के बाद इसमें धांधली की पुष्टि हुई। यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के तत्कालीन अध्यक्ष जो थे आपके सी बी पालीवाल के निर्देश पर उस समय इस पर एफआईआर दर्ज की गई थी और उसके बाद पूरे मामले की जानकारी शासन को दी गई थी। शासन ने इसकी जांच एसआईटी से कराई और 20 जून 2020 से इस पर रोक लगी। इसके बाद से ही इन पदों पर भर्ती के लिए दावेदारों ने हंगामा शुरू किया, लेकिन जांच रिपोर्ट के आधार पर इस भर्ती परीक्षा को निरस्त किए जाने का फैसला किया गया। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि होगा क्या इसमें। पद थे 1527 ग्राम पंचायत अधिकारी के, तीन सौ बासठ ग्राम विकास अधिकारी के और चौंसठ पर्यवेक्षक समाज कल्याण के। तो जो परीक्षाएं आपकी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ती हैं, धांधली की भेंट चढ़ती हैं, उसमें पिसता है मेहनत का अभ्यर्थी, उसमें पिसता है जिसने रात रात अपनी एक की है, दिन न देखा न रात देखी, पिसता वही है। तो इसका इलाज क्या है? भ्रष्टाचारी आज भी हैं, कल भी रहेंगे। उनको रोकना बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है, क्योंकि सेंधमारी की प्रक्रिया पर कभी ज़्यादा जोर आजमाइश की ही नहीं गई है। तो इस पर एक सोचनी और इस मंथन का विषय है जिस पर बात करनी चाहिए। जो अभ्यर्थी रूम ले लेकर अपने शहर से, अपने गांव से दूर होकर कई हज़ारों किलोमीटर का यात्रा सफ़र करता है और परीक्षा देता है, मेहनत करता है, लगातार रात दिन एक करता है, माता-पिता के लिए सपने अपने बनाकर उनकी आंखों में अपने सपने दिखाता है, उसका क्या, इस पर एक विचार होना ही चाहिए। दूसरी तरफ बात करूँ उनहत्तर हज़ार भर्ती में, तो दिव्यांगों का जो सौ दिनों से चल रहा अनशन खत्म हो गया। परिषद विद्यालय को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की विसंगति को लेकर सौ दिन से चल रहा दिव्यांगों का धरना महानिदेशक स्कूली शिक्षा के आश्वासन पर स्थगित कर दिया गया। सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय पर दिव्यांग भर्ती दिसंबर महीने से ही धरना दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि महानिदेशक स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद ने उन्होंने उन्हें भरोसा दिलाया है कि उनकी मांगों का निस्तारण हर हाल में होगा। उन्होंने दिव्यांगों से धरना खत्म करने को कहा। महानिदेशक से मुलाकात करने के बाद ये धरना समाप्त कर दिया गया। दूसरी ओर वहीं आप सभी को पता है कि लगभग छियालीस सौ इकतीस पदों पर जो रिमेनिंग पद थे और प्लस ग्यारह सौ तैंतीस एस सी एस टी की सीटें जो एस सी में कन्वर्ट की जाएंगी, उन सभी को मिलाकर लगभग सत्तावन सौ प्लस पदों पर आपकी जो काउंसलिंग है वो जल्द आयोजित होने की बात की जा रही है। और कल पदों का डाटा जो है आप लोगों से मैंने शेयर किया, जिलेवार मंडलवार जो डाटा था उस पर बातचीत हमने की है। और आज इस पर अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बातचीत करेंगे, क्योंकि आपके कमेंट लगातार आ रहे हैं कि सर इतनी मेरिट पर किसका चयन होगा नहीं होगा, तो आज मेरिट की ही चर्चा करेंगे और जल्दी आपको मेरिट पर भी एक वीडियो मिलेगी, तो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से पेशेंसफुली देख लीजिएगा उसको। दूसरी ओर lt grade की बात करें तो आयोग ने सॉफ्ट कॉपी निदेशालय को भेजी है। यूपी पीएससी lt grade के 2542 चयनित अभ्यर्थियों की फ़ाइल भेजी है और प्रतियोगी ने कहा संघर्ष सफल रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बुधवार को राजकीय इंटर कॉलेजों के लिए lt grade सामाजिक विज्ञान के कुल पंद्रह और हिंदी के नौ सौ अट्ठावन चयनित शिक्षकों को कुल मिलाकर पच्चीस सौ बयालीस चयनितों की फ़ाइल जो सॉफ्ट कॉपी है उसको शिक्षा निदेशालय भेज दी है। और आयोग के मीडिया प्रभारी पुष्कर श्रीवास्तव के अनुसार lt grade सामाजिक विज्ञान के सात सौ सतासी पुरुष एवं सात सौ संतानवे महिला अभ्यर्थी सम्मिलित रहे, जबकि lt grade हिंदी में 418 पुरुष व 540 महिला चयनित शिक्षकों की फ़ाइल सॉफ्ट कॉपी निदेशालय भेज दी जा चुकी है। और आयोग ने सारी आपत्तियों को दरकिनार कर अब चयनितों की सॉफ्ट कॉपी निदेशालय भेज दी है। अब नियुक्ति में कोई बाधा नहीं है। उनका कहना है कि अप्रैल महीने में हर हाल में नियुक्ति पत्र सभी के हाथ में होगा। उन्होंने lt grade चयनित अभ्यर्थियों के चयन बोर्ड की टीजीटी भर्ती का साक्षात्कार नहीं देने की भी अपील की है। तो ये कहीं ना कहीं एक लॉजिकल बात भी है कि आपका अगर चयन कहीं हो गया है तो दूसरी की सीटों को थोड़ा छोड़ दें ताकि हर अभ्यर्थी को मौका मिल सके, क्योंकि आज के समय में रोज़गार बहुत महत्वपूर्ण है और जो अपनी योग्यता के अनुरूप पहुँचे वहाँ पर तो उनको रोका ना जाए। अब आते हैं सबसे गंभीर मुद्दे पर बातचीत करेंगे। पत्नी से छेड़छाड़ से परेशान शिक्षक ने पिया जहर मौत। बहराइच का ये सनसनीखेज मामला है, पीड़ित भी शिक्षक है और आप लोगों को कई ढेर सारे पोस्ट के ज़रिए लेटर आपका वायरल होता हुआ आपको दिखा होगा। ये आखिर कब तक चलेगा, इस पर एक प्रश्न उठना चाहिए। और हर जगह ये हो रहा है, कहीं महिलाएँ कहीं बहनें शोषित हो रही हैं, अपने शोषण को आवाज़ को बुलंद नहीं कर पा रहे हैं, कहीं ना कहीं डर भी जहन में उनके व्याप्त है। अब यहाँ पर सुसाइड नोट में सामने आई पीड़ा, आरोपी देते थे हत्या और दुष्कर्म की धमकी। अब ये एक मामला नहीं है, ये तमाम मामले हैं। जैसा मैंने कहा कि कई बहनें पीड़ित हैं, कई महिलाएँ पीड़ित हैं, कहीं पुरुष वर्ग शोषित हो रहा है। तो ये हो क्यों रहा है, इसका पुरजोर विरोध क्यों नहीं होता? महिलाएँ क्यों नहीं अपनी पोटेंशियली मजबूत होना चाहती हैं? मानसिक रूप से बहुत मजबूत होने की आवश्यकता है, क्योंकि शोषण हर जगह होता है, हर एक उस व्यक्ति का होता है जो अपने अधिकारों को नहीं जानता है, अपनी जो उसकी लिमिटेशंस हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ, आपको पता होना चाहिए कि आप किस लिमिट में काम कर रही हैं और दूसरा आपकी लिमिट को क्रॉस करते हुए एंटर कर रहा है, तो उसका पुरजोर विरोध करना अति आवश्यक है। बात की लगातार शासन प्रशासन तक अपनी बात रखी जाए प्रमुखता से, प्रखरता से। अगर आपको ये लगता है, सबसे पहले मैं फोकस करूंगा महिलाओं के ऊपर। अगर बहनों आप सभी को ये ऐसा, ऐसा लगता है तो साथ आवश्यक है, परिवारजनों के साथ रहिए, क्योंकि कई ऐसे उनहत्तर हज़ार भर्ती के महिलाएं होंगी इकतीस हज़ार में, छत्तीस हज़ार में, जो अपने ज़िले से काफ़ी दूर, अपने घर से काफ़ी दूर जाकर रह रही होंगी रूम लेकर कैसे भी करके, तो प्रॉब्लम वो फेस करती होंगी कि इतने घर से दूर होने के होने पर घर पर अगर बात बताई जाए तो घर वाले प्रेशर क्रिएट करते हैं कि तुम तुम शांत रहो और अपने अपने काम से मतलब रखो वगैरह वगैरह, ऐसे मत पहनावा करो, वैसे मत पहना करो, खुल के मत जियो। तो ये कहीं ना कहीं एक मानसिकता बन गई है और इसी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं समाज में ऐसे पशु प्रवृत्ति के लोग, जिनकी आंखों में यही सब चीज़ें बसी पड़ी हैं, जिनके में शर्म हया की नाम चीज़ नहीं है। माता पिता या बहन, माता बहन जो भी घर में है, उनके घर की माता पिता, माता और बहन, बहन माता और बाहरी वो एक वस्तु खेलने की, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसका पुरजोर विरोध मैं करता हूँ, आप सभी को पुरजोर विरोध करना चाहिए और आवाज़ हमेशा मिलकर उठानी चाहिए, क्योंकि अब नहीं तो कभी नहीं। और चीज़ें बद से बदतर की तरफ ही अग्रसर होती हैं अगर हम इसको समय रहते संज्ञान में न दिखाया जाए, न इसका विरोध किया जाए। मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, सोशल मीडिया है, सब पर। और आजकल तो फेसबुक लाइव हो गया, आप फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर आप सारी चीज़ें वायरल कर तो करिए। कोई भी आपको छेड़ता है या ऐसा कुछ कर्म करने की भी सोचता है, तुरंत उसको संज्ञान में लीजिए, हर जगह वायरल करिए सारी चीज़ें। आपके पास ढेर सारे ऑप्शंस हैं और आपको सभी खड़े हैं आपका पुरजोर समर्थन करने के लिए। बस एक बार आपको खुद स्टेप लेना पड़ेगा। जो भी हो, मित्र हो, साथी हो, सहना नहीं है किसी को कि इतना एजुकेटेड होने के बाद अगर आप सहते हैं तो फिर ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। एक स्टेप तो उठाइए, सब साथ देंगे आपका। और आप महादेव पर विश्वास रखिए, अपने माता पिता के कर्म पर विश्वास रखिए, आप बिल्कुल सही हैं और सहना नहीं है किसी को, है ना। बाकी अपने काम से सभी को अपने ही फोकस तरीके से करना है। शिक्षक, शिक्षा विभाग में ही, हर विभाग में ऐसा होता है, लेकिन आए दिन आप शिक्षा विभाग में ऐसी चीज़ें देखते हैं। तो मैं ओवरऑल सभी मुद्दों पर बात कर रहा हूँ, सबको सजग होना पड़ेगा और अपनी बात को उठाना पड़ेगा प्रमुखता से। बाकी के latest update के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.